आज के वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि vga केबल की हेल्प से आप अपने cpu के साथ अपने Monitor को किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये है vga केबल और इसको फटाफट से मैं कनेक्ट करके बताता हूँ कि किस तरीके से आपको cpu से Monitor को vga केबल की हेल्प से कनेक्ट करना है। तो देखिए अभी फ़िलहाल ये जो Monitor है मैंने HDMI केबल के साथ यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है। तो फिलहाल मैं इसका कनेक्शन निकाल देता हूँ यहाँ से HDMI केबल की हेल्प से जो ये कनेक्टेड है इसे मैं निकाल देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसे निकाल दिया है। देखिए अब आपको सिंपली क्या करना है, देखिए ये जो cpu का जो ये बैक पैनल है इसमें आपको बहुत सारे इनपुट आउटपुट पोर्ट्स दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर जो था वो HDMI पोर्ट था और यहाँ इसके नीचे रखा है देखिए vga पोर्ट। तो दोस्तों यहाँ पर हमें इस vga केबल का एक सिरा यहाँ पर कनेक्ट करना है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर इसे कनेक्ट कर लिया, तो मैंने यहाँ पर कस लिए हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ पर ये जो केबल है यहाँ पर कनेक्ट हो चुकी है और ये तो cpu के साथ कनेक्ट हो गई। अब हमें क्या करना है, इसे Monitor के साथ भी कनेक्ट करना है। कुल मिला के यहाँ पर ये जो मेरे पास AOC कंपनी का Monitor है इसमें पीछे भी यहाँ पर दो पोर्ट दिए हैं। एक तो HDMI केबल का दिया है, ये जो मैंने अभी निकाला था, ठीक है, ये HDMI केबल. अगर आप इसे परचेस करना चाहें तो नीचे लिंक दिया है, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। ये जो हमने अभी vga केबल का एक सिरा था उसको तो हमने cpu में लगा दिया था और दूसरा जो सिरा है यहाँ पर देखिए HDMI पोर्ट दिया है और यहाँ पर vga पोर्ट दिया है। यहाँ पर हमें इस सिरे को यहाँ पर कनेक्ट करना है। तो देखिए दोस्तों फिर से वैसे ही कनेक्ट करना है जैसे हम चार्जर की पिन को यहाँ पर कनेक्ट करते हैं, ठीक है। इस तरीके से इसे कनेक्ट करना है जैसे हमने cpu में कनेक्ट किया था। तो उसके बाद इसे फिर से कस देना है और जैसे ही आप कसेंगे ये आराम से इसकी पिनें जो हैं यहाँ पर सेट हो जाएंगी। और अब देखिए कुल मिला के मैंने इसे कस दिया है और यहाँ पर ये जो कनेक्शन है पूरे हो गए हैं, यानी आपका जो cpu है वो Monitor के साथ पूरे तरीके से कनेक्ट हो चुका है। अब देर है तो सिर्फ इसे चलाकर दिखाने की, तो अब मैं आपको यहाँ पर इसे चलाकर भी दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करेगा। हमारा देखिए ये वर्क करने लगा है। देखिए ये जो पैनल था Monitor पैनल, ये बिल्कुल वर्क करने लगा है। देखिए हमारा कंप्यूटर जो है अब स्टार्ट हो रहा है।
दोस्तों आप देखिए पूरी तरीके
और ये से हमारा जो Monitor है वो और cpu जो यहाँ पर ऑन हो चुका है। देखिए इस तरीके से देखिए हमारी जो vga केबल है वो यहाँ पर लगी हुई है, वो vga केबल के साथ ये पूरा कनेक्शन होकर यहाँ पर चल गया है। तो इस तरीके से आप लोगों को कनेक्ट करना है दोस्तों। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों।